हुआ है हलो दोस्तों नवस्ते मैं डाक्टर सुरेंजन सरकार एक पशूची किस्षक हूं मेरा खुद का प्रेट क्लिनिक है और मैं लेख लिखने का या आर्टिकल्स लिखने का सौक रखता हूं मैंने कई इस मैगजिन में मैंने काफी सारे आर्टिकल्स लिखे हैं अभी कुछी दिन पहले की बात है मैंने एक आर्टिकल्स लिखा था why do dogs eat grass कुटे घास क्यों खाते हैं क्या वज़ा है कि वो कुटे घास खाते हैं काफी स्वस्थ डॉग है जो जिनको भरपूर खाना मिलता है सब कुछ सब सुविदा है फिर भी जब नीचे जाते हैं जब बाहर जाते हैं तो घास जरूर खा देते हैं तो आखिर कुटे घास क्यों खाते हैं घास खाके कभी-कभी उल्टी करते हैं बाहर में घास खाते हैं और घर पर आके उल्टी करते हैं जो काफी समस्या होती है लोगों को साफ करने में तो ऐसा कुटे क्यों करते हैं तो आज का हम लोग का विशा है कुट्टे घास क्यों खाते हैं और क्या हम लोग क्या करें कि वो कुट्टे घास नहीं खाए और उल्टिया नहीं करें चलिए राइए दोस्तों आज देखते हैं कुट्टे घास क्यों खाते हैं तो दोस्तों कुतों के घास खाने के बारे में काफी सारे रिसर्च हुए हैं काफी सारी धार्णाए हैं लोग कुछ गलत कुछ सही जिनमें से प्रमुक हैं बहुत सारे लोग सोचते हैं जिवन कुछ पसुति गिस्टक भी हैं सोचते हैं कुट्टे को बॉंस हो गया है, पेट में कीडा हो गया है तो उस वो घास खा रहा है, ये बात बिल्कुल गलत साबित हुआ है, और इसके लावे कुछ और सोचते हैं, कि कुट्टा में जो घास खा रहे हैं, तो वो एक अलग डिजीज, जिसका नामे पाइका, जो गायों में बकरियों में भी होती है, वो उनको हो गया है, जिसको ये एपटाइट उनका डिप्रेव्ड हो गया है, जैसे डिप्रेव्ड हो गया है, तो वो क्या करेंगे, कि घास, कागच, कपड़ा, और काफी सारे ऐसे चीज, जैसे काटी, काची, लकडी, ये सब खाने लगते हैं, तो यह पाइका का एक symptom है, लेकिन यह भी गलत साबित हुआ है. Scientist ने इस थेओरी को नकार दिया है. कुछ सो लोक सोचते हैं, कुछ जब बिमार पड़ता है, तो अपना साइरिक प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए घास खाते हैं, यह भी सही नहीं है. कुछी दिनों पहले इसके बारे में एक रिसर्च हुआ, इनिवस्टिटी आफ कैलिफोर्निया में. वहाँ एक बैग्गानिक, Mr. Dr. Benjamin Hart, आप इसे Google भी कर सकते हैं, उन्होंने इस पर एक अनुसंधान किया, एक रिसर्च किया, रिसर्च में काफी सारे डॉर्ग्स को उन्होंने अब्सर्व किया, काफी दिनों तक, और यह पाया, कुछों में घास खाने की जो आदत है, या जो प्रवीती है, वो बिलकुल भी नॉर्मल है, बिलकुल नॉर्मल, यह कोई सारी कमी या कीडा या बिमारी का लक्षन नहीं है, यह बिलकुल भी सभाविक नेचर है, कुट्टे घास खाते हैं, यह बंसों से उनके वर्षों से वो चला रहा है, अभी भी वे लोग देखें कि जो वूल्प्स हैं, मतलब सियार, वो लोग भी अभी अपना घास यह घास खाते हैं, तो यह घास खाने से उन्हों की सरीर और अच्छा होता है, ऐसा धारना है, ऐसा कि कुटों के घास खाने से उनके पेट में कीडे होते हैं, तो घास तो काभी फाइबरस होता है, तो फाइबरस होने के कारण कीडे जो है उसके लपेटे में आत में, और आ तो एक तरह से उनके ये हीत के लिए है, उनके अच्छाई के लिए है, और योँ भी ये एक नॉर्मल बिहेवियर है, कोई भी नॉर्मल डॉग, कोई भी स्वस्थ डॉग, चाहे कितना भी अच्छा खाना मिले उसे, कितना भी स्वस्थ है, वो लेकिन घास खाएगा, और रही कुट्टे नहीं करते हैं सभी कुट्टे घास खाके उल्टी नहीं करते हैं खास करके बीगल बीगल अगर घास खाएगा बीगल नसल का कुट्टा अगर घास खाएगा तो घास खाने के बाद वो उल्टी नहीं करता है लेकिन उसी जगह पर अगर कोई जर्मन सपर्ड या लेबरेटर घास खाता है तो ऐसा देखा गया है कि 20 से 25 परसेंट केस में वो डॉग जो है उल्टी करता है तो ऐसा भी नहीं है कि उल्टी बहुत ज़्यादा करता है या फिर उसे वो बिमार पर जाता है एक आद बार उल्टी करके वो ठीक हो जाता है अपने आपको हलका महसूस करता है लेकिन अगर कभी ऐसा देखने को मिले कि घास काने के बाद वो बिमार पर जाए या फिर जो है वो उल्टीयां करता रहे तब आप क्या करेंगे तो ऐसी इस्थिति में एक दवा होती है जिसे मैं बताना चाहूंगा पेप्टो बिस्मॉल NICK ये काफी सारे लोग नहीं जानते हैं आपनोट करवेए पैप्टो बिस्मॉल जो दवा है उसे आप ऐसी इस्थिति में दे सकते अगर प्रप्टो पिसमो घास खा के उल्ती कर रहा है डॉग, तो आप अगर प्रेटो पिसमो पिसमो देंगे तो वो ठीक हो जाएगा अब आते हैं एक प्रमुख बात पर अगर ये नॉर्मल बिहेवियर है डॉग का, तो क्या हम उसे घास खाने दे? तो इसके जवाब में भी बितर्क है बितर्क ये है कि आज कल के घास में, लॉन में अभी भी अगर देखेंगे कहीं शेहरों में तो कई तरह के किटानू नाशक दवा मिन्स बलती के द्वारा छिड़का जाता है ऐसे स्थानों में अब अगर कुत्ता अगर ये घास खाएगा जिसमें किटानू नाशक मिला हुआ है तो फिर उसके लिए जान लेवा हो सकता है इसलिए हम लोग कहते हैं कि कुत्ते को घास खाने ना दिया जाए और अगर देते भी है या खाता भी है तो एक लिमिटेड मात्रा में हो और ऐसे जगह पे हो जहां किटानू नाशक दवाओं की पहूंचना हो तो ऐसे में वो बिमार नहीं प्रया लेकिन आप कुछ कारण से कुछ तरीके अपना के इस कुत्तों की इस प्रवीति को कुछ हद तक रोका जा सकता है हो है आप अगर आईरण टॉनिक देने पर और उनकी प्रवीति थोड़ी कम होती है काफी सारे आयरं टॉनिक है लीवो फेरॉल है फेरो लीव है और काफी सारे टैबलेट्स भी है वो पेट्रीक है यह सब दवाँ आकर अगर आप देते हैं डॉकgers तो उनमें ये कुत्तों में ये घास खाने की प्रवीति थोड़ी कम होती है मैं कहां कम होती है बंद नहीं होंगी तो ये अगर कम होती है तो भी फायदेमंद है और अगर देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा ये कुत्ता जो घास खाने के लावे भी अपना पौटी भी खा जा रहा है तब लेकिन कर बढ़ है तब लेकिन उसे सोचेंगे कि कुटा बिमार है फिर उसका इलाज करना पड़ेगा उसके लिए नजदीकी पशुची गिस्से के पास जाएं उनसे कहें ऐसे मैं उसके कारण भी मैं अभी आपको बताया देता हूँ अगर कुटा घास के साथ अपना पैखाना या गंदा चीज खाता है तो इसका मतलब है वो हो सकता है पाई का जो बिमारी है उससे को या पैन्क्रियेटाइटिस नाम की गंभीर बिमारी है उससे ग्रसित हो तो यह सारी सम्मावना है लेकिन उन सब का इलाज आप खुद से बिलकुल ना करें नजदी की पसुची किस्टके पास जाएं और ऐसे पसुची किस्टके पास जाएं जो स्मॉल एनिमल में विस्टक्जयता हासिल की हुई है जैसे मैं किया हुआ हूँ तो अगर जो लाज एनिमल में किया हुआ है विस्टक्जयता या जेनरल मेडिसिन में किया हुआ है वो उनको इस पारे में उतनी जानकरी नहीं होगी तो आप वो जैसे सहर के प्रचलित कुतों के डॉक्टर के नाम से प्रचलित होंगे उन डॉक्टर के पास जाएं और इसका इलाज करवाएं तो आज बस इतना ही आगे और भी टिप्स मैं देता रहूंगा उसके लिए अगले वीडियो का इंजियार करें और मेरा वीडियो या सुझाओ अगर प्रसंद परा तो आप लाइक करें इसे शेर भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब तो जरूर करें ये मेरा निवेदन है धन्यवाद